हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। फ्रेंड्स, आज के सेशन में हम कवर करेंगे 2 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस। तो फ्रेंड्स, पहले इस सेशन में हम लोग कवर अप करेंगे कल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उनको हम एक बार रिवाइज करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको कवर कराऊंगी daily current affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट 15 क्वेश्चंस को। उसके बाद फ्रेंड्स हमारा आज का जो डेली, जो टॉपिक वाइज हम Current Affairs का रिवीजन कर रहे हैं, उसमें आज का देखिए हमारा टॉपिक क्या है, भारत में प्रथम। तो भारत में प्रथम से रिलेटेड हम टॉप 10 क्वेश्चंस कवर अप करेंगे। Then friends आपका आएगा डेली जीके बूस्टर का सेशन, जिसमें ऑल्सो हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जीके के कवर अप करते हैं। और लास्ट में फ्रेंड्स मैं आपको दो क्वेश्चन देने वाली हूँ टेस्ट के, इनके आंसर जो है आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो इस तरह से आज का जो है हमारा पूरा सेशन रहेगा। और फ्रेंड्स इस सेशन का जो पीडीएफ है वो आप लोगों को हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है हमारा Ravi study current affairs by Ravi. ठीक है फ्रेंड्स, तो टेलीग्राम ग्रुप का भी या, नाम याद रखिएगा, Current Affairs By Ravi, जहाँ पे आपको हमारी जो Current Affairs की वीडियोस है उनके पीडीएफ्स मिल जाएंगी। और अगर आप क्विज सॉल्व करना चाहते हैं, जो भी हमारा Current Affairs का सेशन रहता है उसके आप टेस्ट क्वेश्चंस भी लगा सकते हैं। उसके लिए आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। फ्रेंड्स एप्लीकेशन का नाम भी याद रखेंगे, उसका नाम है रवि स्टडी जीके। ठीक है, दोनों याद रखिएगा, आप लोगों को ये प्ले स्टोर पे मिल जाएगी, आप इजीली वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, जो जानकारी मुझे आपको लोगों को देनी थी इंपॉर्टेंट, वो हमने कवर अप कर ली है। अब शुरू करते हैं आज का daily current affairs का सेशन। सो सबसे पहले क्विक रिवीजन कर लेते हैं कल के क्वेश्चंस का। पहला क्वेश्चन देखिए, किसे संघ लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो अभी हाल ही में फ्रेंड्स UPSC की नई अध्यक्ष बनी है प्रीति सुदान। नेक्स्ट देख लीजिए, जुलाई 2024 में किसे असम का नया राज्यपाल बनाया गया है? लक्ष्मण प्रसाद आचार्य को। टाइम पत्रिका की 2024 के विश्व के सबसे महान स्थानों की सूची में कितने भारतीय स्थानों को शामिल किया गया है? तो भारत के 3 स्थानों को इसमें शामिल किया गया है, जो कि कौन-कौन से हैं? म्यूजियम ऑफ सॉल्यूशंस, ये महाराष्ट्र में है, मनम चॉकलेट हैदराबाद में है ये, और नार हिमाचल प्रदेश। तो ये 3 स्थान हैं जिनको शामिल किया गया। अगला क्वेश्चन है, मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस 2024 कब मनाया गया है? 30 जुलाई को। और इसकी थीम क्या है? मानव तस्करी के खिलाफ लड़ाई में किसी भी बच्चे को पीछे ना छोड़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन, जुलाई 2024 में इंग्लिश चैनल को अकेले पार करने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की और सबसे तेज पैरा तैराक कौन बन गई है? इनका नाम है जिया रॉय।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई ने किन कंपनियों के लिए cross border payment aggregator licence को जारी किया है? तो कौन-कौन सी कंपनीज हैं? अमेज़ॉन पे, एडियन और बिलडेस्क। वर्ष 2024 में कौन सा देश छियासठ साल के अंतराल के बाद प्रतिष्ठित कृषि अर्थशास्त्रियों के बत्तीसवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी करेगा? आंसर है भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, tech leaders forum of India का आधिकारिक तौर पर शुभारंभ कहाँ किया गया? संयुक्त अरब अमीरात में। केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने आइडियाज़ फॉर लाइफ पोर्टल को कहाँ लॉन्च किया है? तो इस पोर्टल को लॉन्च किया है आईआईटी दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने सुविधा सॉफ्टवेयर संस्करण 1.0 लॉन्च किया है? तो इसे किसने लॉन्च किया है? भारतीय तटरक्षक बल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जमशेद जी टाटा कॉरपोरेट सफलता के लिए शक्तिशाली सीख, ये पुस्तक किसने लिखी है? तो इस पुस्तक को लिखा है आर गोपालकृष्णन और हरीश भट्ट ने। अगला क्वेश्चन है, अखिल भारतीय शिक्षा समागम का आयोजन कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस टाइगर रिजर्व में पहली बार बिजली उत्पादन के लिए पवन टरबाइन स्थापित किया गया? Answer is Periyar tiger reserve और कहाँ पे है ये लोकेटेड? केरल राज्य में। अंतर्राष्ट्रीय मैत्री दिवस कब मनाया गया? 30 जुलाई को। और आखिरी क्वेश्चन है, किस राज्य की विधानसभा ने संशोधित धर्मांतरण विधेयक पारित किया है? उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने। चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं आज के फर्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, हमास के राजनीतिक प्रमुख इस्माइल हानिया की हत्या कहाँ की गई है? तो अभी हमास के देखिए पॉलिटिकल चीफ इस्माइल हाई इस्माइल हानिया जो है, इनकी हत्या की गई और कहाँ पर हुई है इनकी हत्या? ईरान देश में। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। हमास के बड़े नेता और राजनीतिक शाखा के प्रमुख इस्माइल हानिया की ईरान की राजधानी तेहरान में हत्या कर दी गई। इस्माइल हानिया ईरानी राष्ट्रपति मसूद पेजेशकियन के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने गए थे। तो अभी ईरान में देखिए राष्ट्रपति भी बदले हैं और यहाँ पे राष्ट्रपति कौन बने हैं नए? मसूद पेजेशकियन। ये अपॉइंटमेंट भी आप लोग याद रखें। ईरान देश जो है, ईरान एशिया द्वीप में स्थित है। राजधानी यहाँ की तेहरान है और मुद्रा यहाँ की है रियाल। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2024 में कौन चिकित्सा सेवा के महानिदेशक के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला बनी है? सो चिकित्सा सेवा सेना में ही ये बनी है देखिए चिकित्सा सेवा के महानिदेशक, और इस पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन बनी है? साधना सक्सेना नायर।
अच्छा फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अनामिका बी राजीव का नाम भी दिख रहा होगा, इनसे रिलेटेड आपको न्यूज़ भी याद रखनी है। अनामिका बी राजीव जो है पहली वुमेन हेलीकॉप्टर पायलट बनी है इंडियन नेवी में। ओके, इंडियन नेवी की पहली वुमेन हेलीकॉप्टर पायलट कौन बनी है? अनामिका बी राजीव। वापस आते हैं क्वेश्चन की बात करते हैं। सो वर्ष 2023 में वायुसेना में एयर मार्शल पद पर प्रमोट किए जाने के बाद साधना सक्सेना को हॉस्पिटल सर्विसेज की डायरेक्टर जनरल बनाया गया था। इस पद पर नियुक्त होने वाली वे पहली महिला अधिकारी थी। साधना सक्सेना वायुसेना की दूसरी महिला मेडिकल ऑफिसर हैं जो एयर मार्शल रैंक तक पहुंची है। उनसे पहले ये उपलब्धि किसने हासिल की है? तो ये भी याद रखेंगे, पद्म बंदोपाध्याय जो है इन्होंने जो ये सबसे पहली वुमेन बनी थी जिन्होंने इस उपलब्धि को हासिल किया था। अगला क्वेश्चन, भारत द्वारा अपने पहले बहुराष्ट्रीय वायुसेना अभ्यास तरंग शक्ति 2024 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तरंग शक्ति जो है ये बहुराष्ट्रीय वायुसेना अभ्यास है, भारत द्वारा ये आयोजित किया जाएगा। कहाँ पर इसको आयोजित किया जाएगा? तो ये भी याद रखेंगे, इसकी लोकेशन है सुलूर, तमिलनाडु। भारतीय वायुसेना पहली बार बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास तरंग शक्ति की मेजबानी करेगा। अभ्यास में शामिल होने के लिए इक्यावन देशों को आमंत्रित किया गया है। इस अभ्यास का पहला चरण 6 से 14 अगस्त तक तमिलनाडु के सुलूर में और दूसरा चरण राजस्थान के जोधपुर में 29 अगस्त से 14 सितंबर तक आयोजित किया जाएगा। अब ये अभ्यास क्यों किया जाएगा, इसके बारे में अगर बात करें तो इस अभ्यास का मुख्य फोकस है आत्मनिर्भरता के तहत स्वदेशी क्षमताओं का प्रदर्शन करना। भारतीय वायुसेना की मेजबानी में होने वाला ये पहला बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास है, तो इस अभ्यास को इम्पॉर्टेंट मार्क करेगा। इसकी लोकेशन कहाँ कहाँ होने वाला है ये आप लोग ज़रूर याद रखें। बात करें भारतीय वायुसेना के बारे में तो भारतीय वायुसेना की स्थापना हुई थी 8 अक्टूबर 1932 को। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है और अध्यक्ष हैं विवेक राम चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया जाएगा? सो कौन बनेंगे president of Asian cricket council? तो इस पद पर अपॉइंट होंगे मोहसिन नकवी। ठीक है, इनका नाम याद रखिएगा, मोहसिन नकवी बनेंगे एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष मोहसिन नकवी एशियाई क्रिकेट परिषद की रोटेशन नीति के तहत अगले अध्यक्ष इनको बनाया जाएगा और किनका स्थान लेंगे? तो ये अपॉइंट होंगे जय शाह की जगह पर। बात यहाँ पे करें एशियन क्रिकेट काउंसिल के बारे में तो देखिए इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में हुई थी और मुख्यालय कहाँ पे है इसका? दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2024 में घुमंतु महोत्सव के चौथे संस्करण का आयोजन कहाँ पर किया गया है? सो जो नोमैडिक फेस्टिवल है देखिए इसका अभी चौथा संस्करण हुआ और ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया? तो ये फेस्टिवल हुआ था फ्रेंड्स याद रखिएगा लद्दाख में। लद्दाख के चिबरा करग्याम चांगथांग में घुमंतु महोत्सव का चौथा संस्करण आयोजित किया गया है। इसमें 50 गांव के 1000 से भी ज़्यादा कलाकारों ने भाग लिया। यह उत्सव खानाबदोश समुदायों की सदियों पुरानी परंपराओं को प्रदर्शित करने और संरक्षित करने पर केंद्रित है। ये जो पूरा इवेंट हुआ था देखिए इसमें लेह के सहयोग से सांस्कृतिक अकादमी द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम में खाद्य स्टॉल, पारंपरिक पोशाकों, हस्तशिल्प और घुड़दौड़ जैसे रोमांचक कार्यक्रम सहित कई सारे आकर्षण इसमें शामिल थी। तो कई सारी स्टॉल्स भी लगी थी, जो ट्रेडिशनल वहाँ के देखिए अटायर है, पोशाक है, उनकी स्टॉल्स लगी थी, हॉर्स रेसिंग हुई थी, बहुत सारी इवेंट यहाँ पे ऑर्गेनाइज़ किए गए थे जो कि काफ़ी ज़्यादा जो थे अट्रैक्टिव थे और सबको उन्होंने काफ़ी अट्रैक्ट किया था। बात यहाँ पे करें लद्दाख के बारे में तो लद्दाख जो है भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है। स्थापना हुई थी 31 अक्टूबर 2019 में और इसकी राजधानी लेह है और उपराज्यपाल है यहाँ के बी डी मिश्रा। अगला क्वेश्चन है, किसे राष्ट्रीय आवास बैंक के प्रबंध निदेशक के पद पर नियुक्त किया गया है? तो अभी नेशनल हाउसिंग बैंक के प्रबंध निदेशक का बनी है संजय शुक्ला। अच्छा फ्रेंड्स, बाकी ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो देखिए मनोज मित्तल का नाम अभी रिसेंट ही आया था, क्योंकि मनोज मित्तल जो है ना ये सिडबी जो है small industry development bank of India, इसके बने हैं प्रबंध निदेशक। इसके अलावा बात करें धीरेन्द्र ओझा के बारे में तो धीरेन्द्र ओझा को प्रेस सूचना ब्यूरो का बनाया गया है महानिदेशक। और फ्रेंड्स बात करें अरुण बंसल के बारे में तो अरुण बंसल जो है पेटीएम पेमेंट बैंक ने इनको अपॉइंट किया है अपना नया सीईओ। तो ये सारे अपॉइंटमेंट्स भी बिल्कुल रिसेंट की हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए वापस बात करते हैं क्वेश्चन के बारे में। सो क्वेश्चन था हमारा, राष्ट्रीय आवास बैंक के प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? संजय शुक्ला। उन्होंने वर्ष 1991 में LIC housing finance limited में एक अधिकारी के रूप में अपने करियर को शुरू किया था। यहाँ पे बात करें राष्ट्रीय आवास बैंक के बारे में तो स्थापना हुई इसकी 9 जुलाई 1988 को, मुख्यालय इसका है नई दिल्ली भारत में। अगला क्वेश्चन, वैश्विक साझेदारी को बढ़ावा देने के लिए 28वें विश्व शिक्षा शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है?
तो वर्ल्ड एजुकेशन समिट जो है कहाँ पे ऑर्गेनाइज हुआ है? तो ये जो शिखर सम्मेलन है ये हुआ है दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में। दुबई में जो है 28वें विश्व शिक्षा शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ। यह शिखर सम्मेलन विदेशी विश्वविद्यालयों और संस्थानों के साथ नेटवर्क बनाने, सहयोग और साझेदारी को बढ़ावा देने का एक अनूठा अवसर प्रदान करता है। बात करें यूएई के बारे में तो ये एशिया महाद्वीप में स्थित है। राजधानी है अबू धाबी, मुद्रा है यहाँ की दिरहम, राष्ट्रपति हैं शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहायन। अगला क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन के सदस्यों के बीच भारत को डंपिंग रोधी शुल्कों में विश्व स्तर पर कौन सा स्थान मिला है? तो इंडिया को इसमें रैंक मिली है दूसरे स्थान पे। तो विश्व व्यापार संगठन के सदस्यों के बीच एंटी डंपिंग शुल्क शुरू करने और लगाने में भारत जो है अमेरिका के बाद दूसरा देश बन गया। तो नंबर वन पे तो अमेरिका है और भारत है दूसरे नंबर पे। 2023 में गैर टैरिफ उपायों के उपयोग में वृद्धि के बावजूद भारत का औसत टैरिफ 2022 में 18.1 प्रतिशत से घटकर 17 प्रतिशत हो गया है। यहाँ पे एक संगठन का नाम आया है जो है विश्व व्यापार संगठन। इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट देख लेते हैं। तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी जनवरी एक उन्नीस सौ पचानवे में। मुख्यालय है जेनेवा स्विट्जरलैंड में और महानिदेशक हैं Ngozi Okonjo Iweala. Next question है फ्रेंड्स, विश्व फेफड़ों का कैंसर दिवस, वर्ल्ड लंग कैंसर डे, ये कब मनाया गया है? तो वर्ल्ड लंग कैंसर डे भी हाल ही में मनाया गया है एक अगस्त को। हर एक साल ये एक अगस्त को मनाया जाता है। इसको मनाने के पीछे का उद्देश्य क्या है? फेफड़ों के कैंसर की रोकथाम, इलाज को बढ़ावा देना और लोगों में इसके बारे में जागरूकता फैलाना। वर्ष 2024 की थीम याद रखिएगा, देखभाल की कमी को पूरा करें, कैंसर की देखभाल का हक हर किसी का है। Close the care gap, everyone deserve access to cancer care. विश्व फेफड़ों का कैंसर दिवस पहली बार मनाया गया था एक अगस्त 2012 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व सैनिकों के लिए ई सेहत टेली परामर्श मॉड्यूल किसने शुरू किया है? ई सेहत जो टेली परामर्श मॉड्यूल है इसे शुरू किया है किसने? भारतीय सेना ने। तो पूर्व सैनिकों के लिए इस परामर्श मॉड्यूल को शुरू किया गया है। ई सेहत टेली परामर्श जो है ये ई सी एच एस जो लाभार्थी हैं उनको अपने घर से चिकित्सा उपचार के लिए ऑनलाइन टेली परामर्श प्राप्त करने में सक्षम बनाएगा। इसके लिए उन्हें ई सी एच एस पॉलीक्लिनिक में जाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो अपनों अपने घर पे बैठकर ही वो डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं, अपने डॉक्टर से जो भी उनके क्वेरीज हैं, जो उनका जो भी उनका ट्रीटमेंट है वो घर बैठे ही डॉक्टर से ले सकती हैं।
इसके अलावा फ्रेंड्स, ई सेहत पहल भारत सरकार के डिजिटल इंडिया विज़न के अनुरूप है, जिसका उद्देश्य सार्वजनिक सेवाओं में डिजिटल समावेश और दक्षता को बढ़ावा देना है। बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे भारतीय सेना के बारे में। भारतीय सेना की स्थापना हुई थी एक अप्रैल अठारह सौ पचानवे में। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। थल सेना अध्यक्ष हैं लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी और उपसेना प्रमुख कौन है? Lieutenant general N S Raja Subramani. अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्र सरकार ने केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी में किन दो सदस्यों की नियुक्ति की है? तो सीबीडीटी में अभी दो नए मेंबर्स ऐड किए गए हैं, उनको अपॉइंट किया गया है। कौन-कौन? रमेश नारायण पर्वत और प्रबोध सेठ। तो इन दोनों को जो है केंद्र सरकार ने केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड में जो है नियुक्त किया है। रमेश नारायण पर्वत और प्रबोध सेठ उन 1989 बैच के जो है भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी हैं। सीबीडीटी का नेतृत्व जो है एक अध्यक्ष करता है और इसमें छह सदस्य हो सकती हैं जो विशेष सचिव के पद पर होते हैं। सीबीडीटी के अध्यक्ष रवि अग्रवाल के अलावा बोर्ड में अन्य सेवारत सदस्य कौन-कौन हैं? Pragya Sahay Saxena, H B S Gill, Praveen Kumar और संजय कुमार। और अभी दो नए सदस्य और ऐड किए गए हैं, रमेश नारायण पर्वत और प्रबोध सेठ। तो अगर ये पूछें कि सीबीडीटी के अध्यक्ष कौन है तो इनका नाम भी याद रखना है, रवि अग्रवाल। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड जो है ये वित्त मंत्रालय में राजस्व विभाग का एक हिस्सा है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरसठ में हुई थी और मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसे भी मार्क करेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए फ्रेंड्स, पेरिस ओलंपिक्स में जितने भी आपको क्वेश्चंस आएंगे ना वो सभी इंपॉर्टेंट होंगे एग्जाम के लिए। क्वेश्चन है, स्वप्निल कुसाले ने पेरिस ओलंपिक 2024 में 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन में कौन सा पदक जीता है? तो अभी हाल ही में स्वप्निल कुसाले ने जीता है कांस्य पदक और ये भारत के लिए पेरिस ओलंपिक में आया है भारत के लिए तीसरा मेडल, और ये तीसरा ही ब्रॉन्ज मेडल आया है। और कौन लेके आए हैं? स्वप्निल कुसाले। स्वप्निल कुसाले ने पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत को तीसरा पदक दिलाया है। कुसाले ने 15 मीटर राइफल थ्री पोजीशन में के फाइनल में कौन सा पदक जीता? कांस्य पदक। स्वप्निल कुसाले ने शानदार प्रदर्शन करते हुए कुल चार सौ इक्यावन पॉइंट चार अंक अर्जित किए। स्वर्ण पदक विजेता वाई के लियो ने कितने अंक अर्जित किए? चार सौ तिरसठ पॉइंट छः अंक।
तो देखिए अभी हाल ही में अगर बात करें कौन-कौन जिन्होंने अभी पेरिस ओलंपिक्स में पदक जीते हैं, तो अभी स्वप्निल तो तीसरा मेडल लेके आए हैं। इनसे पहले जो है किनको किन्होंने किन्होंने मेडल्स जीते हैं उनको एक बार देख लेते हैं। मनु भाकर सबसे पहला मेडल लेके आई थी भारत के लिए महिला की 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में। उसके बाद जो दूसरा मेडल आया था भारत में वो मिश्रित टीम स्पर्धा में आया था, जो किसने जीता? मनु भाकर और सरबजोत सिंह ने। याद रखेंगे मनु भाकर का नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा फ्रेंड्स, क्योंकि एक ही ओलंपिक में दो मेडल जीतने वाली बनी है ये पहली महिला। अगला क्वेश्चन है, किसे रवांडा गणराज्य में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? सही आंसर है मृदु पवन दास। सो मृदु पवन दास जो हैं ये रवांडा गणराज्य में बने हैं भारत के अगले उच्चायुक्त। 2004 बैच के भारतीय विदेश सेवा अधिकारी मृदु पवन दास को रवांडा में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। उन्होंने पहले विदेश मंत्रालय में निदेशक सहित कई सारे पदों पर कार्य किया है। नए उच्चायुक्त का पद जो है किगाली में होगा, जहां वे राजनयिक गतिविधियों की देखरेख करेंगे तथा रवांडा में भारतीय हितों को बढ़ावा देंगे। रवांडा देश की बात करें तो ये अफ्रीका में है, राजधानी किगाली है, मुद्रा है रवांडा फ्रैंक और यहाँ के राष्ट्रपति हैं पॉल कागमी। अगला क्वेश्चन है, किस देश के बैदिन जारन रेगिस्तान को यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है? तो बैदिन जारन जो डेजर्ट है ये कौन सी देश में है? तो ये है चीन देश में, जिसे भी हाल ही में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। नई दिल्ली में आयोजित यूनेस्को के छियालीसवें विश्व धरोहर सम्मेलन में आधिकारिक तौर पर चीन के पेइचिंग के सेंट्रल एक्सिस और बदायन जारन रेगिस्तान रेत पर्वत झील समूह को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। अब यहाँ पे चीन देश की बात आई है तो चीन की चलिए बात करें। राजधानी क्या है चीन की? बीजिंग। मुद्रा है यहाँ की रेनमिनबी और राष्ट्रपति है यहाँ के शी जिनपिंग। अगला क्वेश्चन है, चर्चा में रही मेकेदातु परियोजना का संबंध किससे है? मेकेदातु जो प्रोजेक्ट है इसका संबंध है कौन से राज्य से? कर्नाटक, तमिलनाडु। कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने मानसून संकट के वर्षों के दौरान तमिलनाडु के साथ जल बंटवारे के मुद्दे को हल करने के लिए मेकेदातु संतुलन जलाशय परियोजना को एक महत्वपूर्ण समाधान के रूप में जो है उजागर किया है। मेघदातु बहुउद्देशीय परियोजना जो है इसका उद्देश्य है बेंगलुरु दक्षिण के कनकपुरा के निकट एक संतुलन जलाशय का निर्माण करना, जिससे बेंगलुरु को पेयजल उपलब्ध कराया जा सके तथा 400 मेगावाट बिजली उत्पन्न की जा सके। मेघदातु जो परियोजना है भारत के कर्नाटक में कावेरी नदी पर स्थित है। तो यहाँ पे नदी का नाम भी पूछ सकते हैं, इसलिए इसको मैंने हाईलाइट किया है, ये आप लोगों को याद भी रखना है। कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक की स्थापना हुई थी 1 नवंबर 1956 को। राजधानी है बेंगलुरु, मुख्यमंत्री हैं सिद्धारमैया और यहाँ के गवर्नर हैं थावरचंद गहलोत। चलिए मैं आपको कर्नाटक से कुछ दो तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ भी रिवाइज़ करा देती हूँ। कर्नाटक सरकार ने जो है अभी हाल ही में युवा निधि स्कीम को शुरू किया था। इसके अलावा कर्नाटक सरकार ने जो है गृह लक्ष्मी स्कीम भी स्टार्ट की थी। कर्नाटक सरकार ने 108 नम्मा क्लिनिक्स को बेंगलुरु में शुरू किया था। कर्नाटक सरकार ने ही सांस नाम से एक कैंपेन था जो है इसको शुरू किया। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे जो टॉप 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे Current Affairs के वो कंप्लीट हो गए हैं। अब बात करते हैं आज के टॉपिक वाइज Current Affairs का रिवीजन, जिसमें हम रिवाइज करेंगे भारत में प्रथम। तो भारत में प्रथम से रिलेटेड टॉप 10 क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं हम। पहला क्वेश्चन है, पूर्वी भारत का पहला दिव्यांग विश्वविद्यालय कहाँ पर खोला जाएगा? तो ये विश्वविद्यालय खोला जाएगा रांची, झारखंड में। नेक्स्ट है, जुलाई 2024 में भारत के पहले भूमिगत संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, कहाँ ब्लू ओरिजिन के एन एस ट्वेंटी फाइव मिशन में जाने वाले पहले भारतीय अंतरिक्ष यात्री पर्यटक कौन बने? गोपीचंद थोटाकुरा। जीव जंतुओं की व्यापक सूची fauna of India checklist portal तैयार करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बना है? भारत। अगला क्वेश्चन है, जून 2024 में यूनेस्को द्वारा कोझिकोड को भारत का पहला साहित्य का शहर घोषित किया गया है। कोझिकोड जो है किस राज्य में है? तो ये है भारत के केरल राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली बहुउद्देशीय हरित हाइड्रोजन पायलट परियोजना का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? हिमाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, कौन सा बैंक लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक बन गया है? HDFC bank. Next है, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन सेवा का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये सेवा जो है मेट्रो अंडर वाटर जो मेट्रो ट्रेन सेवा है ये शुरू हुई है कहाँ पे? कोलकाता में।
अगला क्वेश्चन है, गिद्धों की एशियन किंग प्रजाति के लिए दुनिया का पहला जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? महाराजगंज, उत्तर प्रदेश में। एंड आखिरी क्वेश्चन है, जून 2024 में सड़क दुर्घटनाओं में अपनी जान गंवाने वाले कर्मचारियों के लिए एक करोड़ रुपए का बीमा मुआवजा देने की घोषणा करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? कर्नाटक। तो ये थे हमारे टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब हम बात करेंगे आज का डेली जीके बूस्टर, जिसमें हम कुछ जीके के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेने वाले हैं। पहला क्वेश्चन है, देखिए, सोनल मानसिंह किस वर्ष पद्म विभूषण से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला नर्तकी बनी? कौन सा इन्हें अवार्ड मिला था? पद्म विभूषण। और ये कब मिला था इन्हें? 2003 में। अगला कब, अगला क्वेश्चन है, उबर कप का संबंध किससे है? तो उबर कप जो है इसका संबंध है महिला बैडमिंटन से। एन ऑटोबायोग्राफी टुवर्ड फ्रीडम के लेखक कौन हैं? तो यहाँ पे बुक है एक जिसका नाम है एन ऑटोबायोग्राफी टुवर्ड फ्रीडम और ये लिखी है जवाहरलाल नेहरू जी ने। जवाहरलाल नेहरू जी की बात करते हैं तो जवाहरलाल नेहरू भारत के जो हैं वो प्रथम प्रधानमंत्री थे। अच्छा, एक क्वेश्चन और भी इम्पोर्टेंट बन जाता है कई बार कि जवाहरलाल नेहरू जी को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था, कौन से ईयर में? तो इन्हें 1955 में जो है भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखिएगा फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान जो है कहाँ पर स्थित है? सही आंसर है कर्नाटक। तो नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? कर्नाटक में। कर्नाटक में इसके अलावा देखिए बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान भी है और बानेरघट्टा, कुद्रेमुख, अंशी राष्ट्रीय उद्यान, ये सभी भी कहाँ पर हैं? कर्नाटक राज्य में। नेक्स्ट बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। ब्रिक फील्डर एक गर्म एवं शुष्क हवा है, यहाँ यह कहाँ चलती है? तो ये ऑस्ट्रेलिया में चलती है। भारतीय रिजर्व बैंक जो है इसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, यानी नेशनलाइजेशन कब हुआ था? तो भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण हुआ था उन्नीस सौ उनचास में और स्थापना कब हुई थी भारतीय रिजर्व बैंक की? 1935 में। मुख्यालय है इसका मुंबई में। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि की गति अधिकतम किसमें होती है? ठोस में। नेक्स्ट है, अम्ल जो है नीले लिटमस को किसमें बदल देता है? तो जो एसिड्स होते हैं वो नीले लिटमस को बदल देते हैं लाल लिटमस में। अगला क्वेश्चन, चीट चींटी के काटने के दौरान त्वचा में अंतःक्षेपित होने वाला अम्ल कौन सा है? आंसर फॉर्मिक अम्ल और इसका फॉर्मूला होता है H C double O H. तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे top ten most important questions भी पूरे हो गए हैं। अब बात करेंगे हम टेस्ट क्वेश्चंस की। तो दो क्वेश्चन यहाँ पे आपको मिलेंगे, इनके आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखें। पहला क्वेश्चन देखिए, वर्ष 2024 में घुमंतु महोत्सव के चौथे संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया है?
सेकंड क्वेश्चन है, किस राज्य की विधानसभा ने संशोधित धर्मांतरण विरोधी विधेयक को पारित किया? तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर फ्रेंड्स आप लोगों ने हमें लिखने हैं कमेंट बॉक्स में और यहाँ पर हमारे सभी क्वेश्चंस आज के कंप्लीट हो गए हैं। फ्रेंड्स इसके अलावा आपको कुछ और भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैं बताना चाहूँगी। फ्रेंड्स अगर आप किसी भी देखिए कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी एग्ज़ाम से रिलेटेड काफ़ी सारी eBooks जो है हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं। वेबसाइट के लिए आप गूगल पर सर्च करें W W Ravi books P D F dot com, जिससे आप वेबसाइट ओपन करेंगे। जैसे ही आप हमारी वेबसाइट को ओपन करेंगे आप लोगों को वहाँ पे सारी eBooks मिल जाएंगी। Current affairs की भी eBooks हैं और सब्जेक्ट वाइज eBooks भी हैं जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो आप इजीली वहाँ से उनको बाय कर सकती हैं। इसके अलावा daily current affairs का पीडीएफ आप लोगों को कहाँ मिलेगा, याद रखिएगा हमारा टेलीग्राम ग्रुप है current affairs By Ravi नाम से, जिसे आप टेलीग्राम पर सर्च करें। आपको इस ग्रुप पे जो है वो रेगुलर आप लोगों को हम यहाँ पे पीडीएफ प्रोवाइड करती हैं। Current affairs के अगर आप टेस्ट लगाना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारी एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें, रवि स्टडी जी के नाम है। इस एप्लीकेशन को जब आप डाउनलोड कर लेंगे तो यहाँ पे आप अपने जो है क्वेश्चंस लगा सकते हैं। तो जब आप टेस्ट लगाएंगे ना तो उससे क्या होगा ना, आपके क्वेश्चन और भी अच्छे से आप उनको प्रिपेयर कर पाएंगे। और eBooks के लिए आप हमारी वेबसाइट को ओपन कर लें W W dot Ravi books P D F dot com. तो ये सभी जानकारी मैं आपको डेली इसलिए देती हूँ ताकि आपको याद रहे क्या-क्या चीज़ आपको कहाँ से मिल सकती है, और ये सभी चीज़ें आपके एग्ज़ाम ओरिएंटेड हैं, आपके लिए ही बनाई गई हैं, तो आप इसका बेनिफिट ज़रूर लें। तो यहाँ पर आज का हमारा daily current affairs का इंपॉर्टेंट सेशन कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स अगर आपको आज का सेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you so much for watching this video.